यह देखिए माशाला दो फेस रैडी हो गए चलो और अभी हैलपर हमारा तीसरे फेस की ग्राउंडिंग को केबल के उपर से उतारने के बाद में बैक पर कर दिया और इसी तरह इसका जो येलो कलर कोटिंग कलर है उसको राउंड करके आपस में बांद देंगे येलो फेस के उपर ताके बाद में रैड येलो बिलू जो है ना इजी रहे इस तरीके से आपने गांट लगा देनी है ठीका जी अभी ये फेस हमारे प्रपरेशन के लिए रैडी हो गया है आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली फैंक के साथ शेयर करें देखते लिए चैनल लाइब इतका शोफर अब ही यह सिमी कनेक्टर रिमूब करने के लिए उसको स्पेशल टूल्ज जो है ना उसकी मदद से उसकी हल्प से नाइफ की तरह उसको लाइने लगाई जा रही है इस तरीके से जो के लाइनिंग हम लोग साइड से साइड पे नाइफ से लगाते हैं वो यहाँ पे स्पेशल टूल्ज नाइफ कटर की तरह होता है और उससे पहले यह फाइलिंग आप लोगों पता ही है माशाला जो लोग अभी मेरी वीडियो सुरू से देख रहे हैं कि आपने यहाँ पे फाइल करनी है ठीक है यहाँ पे आपने फाइल करके सीमी कनेक्टर को रिमूव करने के लिए अब confirms जो मर्किंग की है वह आप उसको फाइलिंग इस तरीके से करनी है इस तरह यह तीनो blond फेस अप इसको करने शिए Update कर ले ना आप बलीव कीजिए ये सारी चोटी-चोटी चीज़े मतलब बहुत ही मैंनत के साथ और बहुत ही लगर के साथ हमने काम सीखा और हमारे उस्तादों ने हमें सिखाई हैं लेकिन फिन्शिंग और आपकी काम में क्वालिटी वो आइस्ता इस्ता तजर्बे से आपको हांसिल होती है तूकर एक्सपिरियंस और तजर्बा आपको दो दिन में चार दिन में चीज़ चे दिन में नहीं हो जाता ये साल नहीं सालों में आपको हांसिल होता है और एक दिन आप देखेंगे जिस तरह मैं आज खड़ा हूँ यहां पर इस तरह शुएब जो है एक दिन इनिशालला इस मुकाम पे खड़ा होगा क्यों शुएब वेरी गुड और आगे इसके जो हैलपर और इसके जो असिस्टर जोइंडर होंगे वो इनिशालला इस दूर पाकिस्तान में अगर जिन्दगी रही तो बैट के वीडियो को देख रहा हूंगा अगर आपको वीडियो ची लगए तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली प्रेंक के साथ शेयर करें इस तरह पीसी उमारे पास पड़े होते हैं ठीक है इनो यह लड़कों को सिखाने के लिए इनको बताने के लिए और के मैं परस्याद के लिए फ्रक्रश battlefield के लिए यूज़ कर रहे हैं हम लोग मुकमल होगी कितने मार्किंग करते हैं लाइन जो आप लगाते हैं चार तो अभी तीन लगा लिए एक फेस को और मार्किंग करने के लिए कमल होगी कि और लगानी अभी यह लास्ट चार हो गई है चार मार्किंग किया अपने अभी आप क्या करोगे सिमी क्नेक्टर को रिमूब करने के लिए सिमी क्नेक्टर को रिमूब करने के लिए अभी उसको फाइलिंग की जा रही है ठीक है सिमी क्नेक्टर को फाइलिंग की जा रही है तो अभी आपको पताते हैं नजदीक से के यह क्या हो रहा है यह देखिए इस तरीके से आप लोगों ने इसकी फालिंग करनी है बड़े खुबसूरत और नर्म हाथों से आपने और इस तरह खुबसूरत सा दाइरा खुबसूरती से मुराद ही यह खुबसूरत सा दाइरा और इस फाल में इस क्लिनिंग क्लिनिंग के परपस से इस तरीके से यह चीज़ बनने चाहिए आप लोगों का राउंड जाएना वो बिल्कु क्रियर आना चाहिए और फाल मारते वक्त जो आपका लास्ट पॉइंट है जब आपको एकसल पी आपको इस फाल में नजर आ जाए एकसल पी आपको इस फाल मारने के बाद नजर आ जाए तो आपका यह दाएरा जो है कंप्लीट हो जाता है ठीक है जी इस चीज़ का बड़ा ख्यार रखना है कि एकसल जब आप सिमी कनेक्टर के उपर फाल आपने मारनी है तो राउंड का जब इस फाल में राउंड आ जाए यानि एकसल पी यह वाला एकसल पी जब इसमें नजर आने लग जैसे यह आपको नजर आ रहा है तो आप का राउंड जो है वो मुकमल हो जाता है यह देखिए माशाला शुयब ने बड़े अच्छे तरीके से अंडर मेरी सुप्रविजन बड़े जल्दी पी करता है और यह सारा माशाला शुयब ने किया है मेरे असिस्टेंट केबल जोएंडर ने यह आप देख रहे हैं माशाल और बड़ी मेहनत कर रहा है अगर आपको वीडियो ची लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने फैमली प्रेंकिस्ता शेयर करें और देखते हैं यह चैनल लाइव विद काशिप परदेशी